प्रश्न आठ, सरल कीजिए और उत्तर को घातांकीय रूप में लिखिए। प्रश्न आठ का पहला, तीन का घात सात बटा तीन का घात दो गुना तीन का घात पाँच। तो सरल करना है और उत्तर को घातांकीय रूप में लिखना है, तो कैसे लिखेंगे? तो देखिए तीन का घात सात बटा तीन का घात दो है, तो इसको हम लिख लेंगे तीन का घात सात माइनस दो गुना तीन का घात पाँच। भागा में क्या होता है, घात को घटा देते हैं जब आधार बराबर हो, जैसे यहाँ भी तीन है यहाँ भी तीन है, अब भागा में है, देखिए बटा में है तो भागा में हुआ, यानी तीन का घात सात माइनस दो लिख लेंगे, क्योंकि भागा में घात क्या होता है, घट जाता है। तो इसका उत्तर आ गया तीन का घात पाँच, सात में से दो गया तो पाँच गुना तीन का घात पाँच, यानी ये घटा करके पाँच आ गया, सात में से दो गया पाँच। अब देखिए गुना में क्या होता है, घात जुट जाता है, यानी तीन का घात पाँच जोड़ पाँच लिख लेंगे, तो इसका उत्तर हो जाएगा तीन का घात दस, तीन का घात दस। तो गुना में क्या होता है, घात जोड़ देते हैं, तो पाँच जोड़ पाँच यानी तीन का घात दस उत्तर होगा। तो इस तरह से इसको हल करेंगे। दूसरा, दो का घात तीन गुना दो का घात दो गुना पाँच का घात पाँच। तो ये है प्रश्न, दो का घात तीन गुना दो का घात दो गुना पाँच का घात पाँच। तो देखिए यहाँ पे दो है आधार, यहाँ पे आधार दो है, घात अलग अलग है, तो जब आधार बराबर हो तो घात को क्या करते हैं, जोड़ लेते हैं, यानी दो का घात तीन जोड़ दो हो जाएगा, घात को जोड़ लेंगे, गुना पाँच का घात पाँच लिख लेंगे यहाँ पे। अब यहाँ पे हो जाएगा दो का घात तीन दो कितना होगा, पाँच गुना पाँच का घात पाँच, ठीक है, तीन दो पाँच। अब देखिए यहाँ पे घात क्या है, बराबर है, यहाँ भी घात पाँच है, यहाँ भी घात पाँच है, तो क्या होगा, जब गुना में हो और घात बराबर हो तो इस तरह लिख लेते हैं। देखिए दो गुना पाँच का घात पाँच, यानी ये दोनों को गुना करके और पूरा पे घात पाँच दे देंगे, क्योंकि दोनों पे पाँच पाँच घात है, इसीलिए दोनों को कोष्टक में करके घात पाँच दे देंगे, यानी पाँच दूना कितना हो गया, दस, तो दस का घात पाँच इसका उत्तर होगा, दस का घात पाँच। तो इस तरह से इसको हल करेंगे।
प्रश्न तीन, छः का घात दो गुना छः का घात चार भागा छः का घात तीन, यह है प्रश्न। तो हम जानते हैं कि गुना में क्या होता है, ये गुना में पहले कोष्टक दिया हुआ है, तो यानी ये दोनों को पहले हल करेंगे। तो गुना में क्या होता है, जब आधार बराबर हो, जैसे यहाँ पे छः है यहाँ भी छः है, घात अलग अलग है तो घात जुट जाता है, यानी छः का घात दो जोड़ चार लिख लेंगे भागा छः का घात तीन। तो छः का घात दो जोड़ चार यानी छः का घात छः लिख लेंगे, घात जुटेगा तो भागा छः का घात तीन। अब हम जानते हैं कि भागा में क्या होता है, घात घट जाता है, यानी यहाँ भी छः है यहाँ भी छः है, घात अलग अलग है तो घात क्या करेंगे, घटा लेंगे, यानी इसका उत्तर हो जाएगा छः का घात छः में से तीन गया तीन, यानी छः का घात तीन इसका उत्तर होगा। तो प्रश्न तीन इस तरह से हल करेंगे। प्रश्न चार, दो का घात दो का घात तीन गुना तीन का घात छः, ठीक है, ये पूरा फिर कोष्टक में है, गुना पाँच का घात छः, इस तरह से है प्रश्न। दो का घात दो का घात तीन गुना तीन का घात छः, ये पूरा कोष्टक में है, फिर गुना पाँच का घात छः। तो देखिए, तो इसका जब घात पे घात हो, घात पे घात हो तो क्या करते हैं, गुना कर लेते हैं, यानी दो का घात क्या हो जाएगा, दो गुना तीन यानी छः। देखिए जब घात पे घात हो तो क्या हो जाता है, गुना, यानी दो तिया छः लिख लेंगे, दो का घात छः गुना तीन का घात छः, इस तरह से लिख लेंगे इसको, गुना पाँच का घात छः। अब गुना में है, घात बराबर है, तो क्या करेंगे, दो गुना तीन का घात छः लिख लेंगे, यानी दोनों पे घात छः लिख लेंगे कोष्टक दे करके, क्योंकि दोनों पे छः छः घात है, गुना पाँच का घात छः। तो देखिए तीन दूना छः, यानी छः का घात छः गुना पाँच का घात छः। तो यहाँ पे घात क्या है, बराबर है, तो इस तरह लिख लेंगे छः गुना पाँच का घात छः। जब घात बराबर हो तो इस तरह लिख लेते हैं गुना करके दोनों पे घात, तो छः पचे तीस, यानी तीस का घात छः, इसका उत्तर होगा तीस का घात छः। तो इस तरह से इसको हल करेंगे।
प्रश्न पाँच, प्रश्न पाँच में आठ का घात दो भागा दो का घात तीन इस तरह से है। तो आठ का घात दो को हम लिख सकते हैं दो का घात दो, ये दो का घात तीन। आठ को देखिए दो का घात तीन लिख सकते हैं क्योंकि दो दूना चार, चार दूना आठ, यानी आठ को हम दो का घात तीन लिख सकते हैं। फिर इस पे घात दो भागा दो का घात तीन, इस तरह से इसको हम लिख सकते हैं क्योंकि आठ जो है दो को तीन बार गुना करने पे आता है, यानी दो दूना चार, चार दूना आठ, यानी दो का घात तीन लिख लेंगे आठ बराबर, और यहाँ पे घात दो है इसलिए इस पे घात दो दे देंगे। तो जब घात पे घात हो, देखिए घात पे घात है तो गुना हो जाएगा, यानी दो का घात छः हो जाएगा, तीन दूना छः भागा दो का घात तीन। अब भागा में है और आधार बराबर है, जैसे यहाँ भी दो है यहाँ भी दो है, तो घात घट जाएगा, यानी छः माइनस तीन हो जाएगा, यानी दो का घात छः में से तीन गया तो तीन, इसका उत्तर होगा दो का घात तीन। प्रश्न नौ सरल कीजिए। प्रश्न नौ का पहला, दो का घात पाँच का घात दो गुना सात का घात तीन बटा आठ का घात तीन गुना सात। यह है प्रश्न, दो का घात पाँच का घात दो गुना सात का घात तीन बटा आठ का घात तीन गुना सात। तो इसको हम इस तरह लिख सकते हैं, देखिए दो का घात पाँच का घात दो है, यानी जब घात पे घात हो तो क्या करते हैं, गुना कर लेते हैं, यानी पाँच दूना दस हो जाएगा, तो दो का घात दस लिख लेंगे इसको, गुना सात का घात तीन बटा, अब देखिए आठ का घात तीन है, इसको हम लिख सकते हैं दो का घात तीन का घात तीन। आठ को हम दो का घात तीन लिख सकते हैं क्योंकि दो दूना चार, चार दूना आठ होता है, यानी दो को तीन बार गुना करने पे आठ आता है, तो दो का घात तीन और घात तीन है पहले से, तो घात तीन यहाँ पे दे देंगे। अब यहाँ पे देखिए सात है, तो सात का घात तो इसको भी साथ ही रहने देते हैं, ठीक है, उसको आगे हल करेंगे। अब देखिए ये हो जाएगा दो का घात दस गुना सात का घात तीन माइनस एक लिख लेंगे। अब यहाँ पे जो है सात का घात तीन बटा में है सात, यानी ये इस पे कुछ घात नहीं है तो एक है, तो देखिए तीन में से एक घटा लेंगे क्योंकि भागा में है, देखिए बटा में है, इसके नीचे है तो इसके ऊपर एक घात है यानी घटा लेंगे क्योंकि भागा में है। और इसको लिख लेंगे दो का घात तीन तिहाई नौ गुना में घात पे घात हो तो गुना हो जाता है, यानी तीन तिहाई नौ, तो इसको लिख लेंगे दो का घात दस माइनस नौ। अब यहाँ पे भागा में है, देखिए दो का घात दस, दो का घात दस बटा दो का घात नौ है, भागा में है तो घटा देंगे यानी घात को, और यहाँ पे लिख लेंगे सात का घात दो, ठीक है। तो ये आ गया दो का घात दस माइनस नौ यानी दो का घात एक, तो घात में एक लिखें या ना लिखें कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। सात का घात दो क्या हो गया, तो सात का घात दो को लिख लेंगे सत सते उनचास, उनचास लिख लेंगे, और दो का घात दस माइनस नौ यानी दो का घात एक, तो घात में एक लिखें या ना लिखें कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो उनचास दूना नौ दूना अठारह, चार दूना आठ एक नौ, यानी अंठानवे इसका उत्तर होगा। तो इस तरह से प्रश्न नौ का पहला हल करेंगे। प्रश्न दूसरा, पच्चीस गुना पाँच का घात दो गुना टी का घात आठ बटा दस का घात तीन गुना टी का घात चार, इस तरह से प्रश्न है। पच्चीस को हम लिख सकते हैं पाँच का घात दो, देखिए पच्चीस को क्या लिख सकते हैं, पाँच का घात दो गुना पाँच का घात दो गुना टी का घात आठ, दस का घात तीन है यानी उसको हम लिख सकते हैं दो गुना पाँच, दो गुना पाँच का घात तीन। देखिए दस को हम दो पचे दस यानी इस तरह तोड़ सकते हैं, तो दो गुना पाँच का घात तीन गुना टी का घात चार बटा में है। तो देखिए अब यहाँ पे पाँच का घात दो गुना पाँच का घात दो तो क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा पाँच का घात दो जोड़ दो, क्योंकि आधार बराबर है तो घात को जोड़ लेंगे, तो पाँच का घात दो जोड़ दो हो जाएगा, गुना टी का घात आठ बटा, अब यहाँ पे इसको लिख लेंगे दो का घात तीन गुना पाँच का घात तीन गुना टी का घात चार। देखिए अलग अलग करके लिख लेंगे, दो का घात तीन गुना पाँच का घात तीन गुना टी का घात चार। तो ये हो जाएगा पाँच का घात दो प्लस दो यानी पाँच का घात चार हो जाएगा, ठीक है, गुना टी का घात आठ बटा दो का घात तीन गुना पाँच का घात तीन गुना टी का घात चार, इस तरह से लिख लेंगे। दो दो चार हो जाएगा यहाँ पे, पाँच का घात चार। अब इसको हम इस तरह लिख सकते हैं, देखिए पाँच का घात चार माइनस तीन गुना टी का घात आठ माइनस चार बटा दो का घात तीन। देखिए इस तरह हम लिख सकते हैं कैसे, तो पाँच का घात चार बटा में है पाँच का घात तीन, तो घात घट जाएगा क्योंकि भागा में है, बटा में है तो भागा में हुआ, तो चार में से तीन घटा देंगे, उसी तरह आठ में से चार घटा देंगे, तो इसका उत्तर क्या आ जाएगा, तो इसका उत्तर आ जाएगा, देखिए पाँच का घात चार में से तीन गया तो एक, तो बस कुछ नहीं लिखेंगे घात में, घात में एक लिखें या ना लिखें कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। टी का घात देखिए आठ में से चार गया तो चार यहाँ पे लिख लेंगे, बटा दो का घात तीन, तो दो का घात तीन को हम क्या लिख सकते हैं आठ, तो इस तरह लिख लेंगे, दो, दो का घात तीन यानी आठ, दो दूना चार, चार दूना आठ, तो इसको हम इस तरह लिख लेंगे पाँच बटा आठ टी का घात चार, इसका उत्तर हो जाएगा पाँच बटा आठ टी का घात चार। तो इस तरह इसको हल करेंगे। प्रश्न तीन, तीन का घात पाँच गुना दस का घात पाँच गुना पच्चीस बटा पाँच का घात सात गुना छः का घात पाँच, ये है प्रश्न। तो इसको हम लिख सकते हैं, देखिए तीन का घात पाँच तो तीन का घात पाँच ही रहेगा, गुना दस का घात पाँच को हम लिख सकते हैं दो गुना पाँच का घात पाँच, इस तरह हम इसको लिख सकते हैं। दो पचे दस होता है तो दो गुना पाँच दस को लिख सकते हैं, गुना पच्चीस को हम लिख सकते हैं पाँच का घात दो, ठीक है, और बटा में तो पाँच का घात सात गुना, अब छः को लिख सकते हैं दो गुना तीन, दो तिया छः होता है तो इस पे घात पाँच, इस तरह से लिख सकते हैं इसको। तो इसका उत्तर हो जाएगा, यानी उत्तर नहीं मतलब आगे इसका हल हो जाएगा तीन का घात पाँच गुना दो का घात पाँच गुना पाँच का घात पाँच गुना पाँच का घात दो बटा पाँच का घात सात गुना दो का घात पाँच गुना तीन का घात पाँच, इस तरह से लिख लेंगे। अब देखिए तीन का घात पाँच, तीन का घात पाँच काट देंगे, दो का घात पाँच, दो का घात पाँच काट देंगे, पाँच का घात पाँच, अब इसको हम इस तरह लिख सकते हैं, देखिए पाँच का घात पाँच जोड़ दो गुना में है तो घात जोड़ लेंगे, क्योंकि पाँच आधार बराबर है, पाँच यहाँ भी है पाँच यहाँ भी है, तो घात को जोड़ लेंगे बटा पाँच का घात सात लिख सकते हैं, यानी पाँच का घात पाँच दो सात बटा में है पाँच का घात सात, तो देखिए पाँच दो कितना हो गया सात, तो पाँच का घात सात पाँच का घात सात कट गया, यानी एक आया इसका उत्तर, सब कट जाएगा इसमें, तो इसका उत्तर आएगा एक। तो इस तरह से इसको हल कर लेंगे।